हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। आप लोग देख सकते हैं हम लोग निमी की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट का मोपअप राउंड को लेके और भी बहुत सारी चीज़ों को लेके बहुत कन्फ्यूज़न है। उस कन्फ्यूज़न को मैं यहाँ पे उन लोगों के दूर करना चाहती हूँ। देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका जो चौंतीस सौ, आप लोगों को भी पता है चौंतीस सौ बाईस लोगों का ऐसा हुआ कि कॉलेज दे के भी फिर उनका अलॉटमेंट कैंसिल कर दिया गया है सेकंड काउंसलिंग में, जैसा कि आप लोगों को भी पता है। तो उनको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, बहुत सारे स्टूडेंट का कन्फ्यूज़न है। और जैसा कि आप लोगों को भी पता है निम्बी की तरफ से ड्यू शेड्यूल जारी हो चुका है और कितनी सीटें हैं क्या है वो अभी तक क्लियर नहीं बताई गई। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, साउथ के जो बहुत सारे NSTI थे जहाँ पे आप लोगों की बहुत कोशिश करने के बावजूद कुछ सीटों को खोला गया था और कुछ सीटें ऐसी थी जो अभी भी बंद चल रही थी। लेकिन आप लोगों के लिए खुशी की ये बात है, जो सीटों उन्होंने बंद की थी इस मोपअप राउंड में उन्होंने उन सीटों को भी ओपन कर दिया था। सेकंड काउंसलिंग में वो ओपन नहीं हुई थी, लेकिन मोपअप राउंड आते आते उन सीटों को भी ओपन कर दिया गया। तो ये कहीं ना कहीं राहत की बात है, बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन ले पाएंगे। मैं ये नहीं कह सकती कि चौंतीस सौ बाईस जितने जो है एडमिशन कैंसिल किए गए थे उन सभी को सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी, कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ भी एक मेरिट लिस्ट जारी होगी। मेरिट के अकॉर्डिंग अगर आप आ रहे हैं उसमें तो आपको मिलेगा। उम्मीद है कि बहुत बच्चों को राहत मिलेगी, क्योंकि इतने सारे बच्चों को कॉलेज दे के फिर कॉलेज को फिर बाद में not allotted दिखा रहा था, नहीं मिला। तो उन सभी चीज़ों को चेक करने के लिए सबसे पहले हम चेक करते हैं साउथ की NSTI में। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड प्रोस्पेक्टर 2022। देखिए ये इन्होंने न्यू दिया है। हमको क्या करना होगा, हम पहले इसको डाउनलोड कर लेते हैं, फिर देख लेते हैं कितनी सीटें बढ़ी हैं। बीच में देखिए, पहले आप लोगों को भी पता है कि पहले जो है पूरी सीटें शो हो रही थी जब इन्होंने प्रोस्पेक्टर दिया था। फिर क्या किया, फिर जीरो जीरो सीटें शो होने लगी। फिर क्या किया गया, कुछ सीटों को खोला गया, कहीं पच्चीस खोला गया, कहीं अट्ठाईस खोला गया। लेकिन इस बार में कितनी सीटें को ओपन किया गया है वो हम लोग देखते हैं। चलिए हम लोग प्रोस्पेक्टर को डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ से। देखिए ये डाउनलोड कर रहे हैं हम लोग। देखिए पीडीएफ को हमने डाउनलोड कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ CITS 2022 प्रोस्पेक्टर, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं कि कहाँ पे कितनी सीटें बढ़ी हैं। जो साउथ के NSTI हैं, देखिए इस तरीके से आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे, फिर देखेंगे हम वहाँ पे कि कितनी सीटें पहले थी और कितनी सीटें बढ़ गई हैं। उससे क्या है, बहुत लोगों को जिनका ट्रेड है वहाँ पे सीटें क्लोज़ हो गई थी, वहाँ पे फिर से ओपन कर दी गई, तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको राहत मिलेगी। आप देख सकते हैं यहाँ से, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे कारपेंटर हैं, यहाँ NSTI है। आप लोग देख लीजिए इस तरीके से। चेन्नई की बात की जाए अगर तो NSTI Chennai में यहाँ पे पहले 25 सीटें ओपन थी कारपेंटर में, और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में भी 25 सीटें थी जो कि अब 75 सीटों को ओपन कर दिया गया है। यहाँ पे अभी 25 सीटें हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन में 25 सीटें थी ओपन, फिर 75 सीटों को कर दिया गया। इसी तरीके से आप ये पूरा का पूरा पीडीएफ देख सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं कहाँ पे कितनी सीटें ओपन थी और कितनी कर दी गई हैं। फिर से देखिए 50 सीटें यहाँ पे हो गई हैं NSTI Howrah में, बेंगलुरु में देख सकते हैं आप 50 सीटें हो गई हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की। आप इस तरीके से पूरा का पूरा देख सकते हैं कि कहाँ पे कितनी सीटें ओपन हो गई हैं। देखिए ये पूरी की पूरी लिस्ट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए चेन्नई की बात की जाए तो स्विमिंग टेक्नोलॉजी की यहाँ 50 सीटें ओपन कर दी गई हैं, जो कि पहले कितनी थी, 25 सीटें ओपन की गई। टोटल तो है 100, लेकिन आप लोगों की कोशिश करने के नाते आप लोगों ने निमी को मेल किया, मैसेज किया कि सीटों को ओपन कर दिया जाए, तो यहाँ पे सीटों को ओपन कर दिया गया है। देख लीजिए यहाँ पे इससे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको राहत मिलेगी। देखिए यहाँ पे आप टोटल सीट की बात की जाए तो कितना है, 5200 है। आप देख सकते हैं 5200 है। और पहले कितना जब ओपन किया गया है कुछ सीटों को फर्स्ट काउंसलिंग में, तब कितना था, ये 4475 था। देख लीजिए, अब आप देख लीजिए पहले ये इतना था और अब इतना हो गया, तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के लिए राहत है। देखिए इस पीडीएफ को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, इस तरीके से अपनी आईटीओटी का भी चेक कर सकते हैं, आप NSTI का भी चेक कर सकते हैं। और इस पीडीएफ को मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में जो सेंड कर दिया है, जिसने भी अभी तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है वो भी ज्वाइन कर ले। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दे दिया है और मेरे टेलीग्राम पे एक डिस्कशन ग्रुप भी है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपके जैसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको College मिल गया है, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको अभी College नहीं मिला है, तो आप उनसे चीज़ों को डिस्कस कर सकते हैं। वहाँ पे जितना ज़रूरत हो सकता है मैं भी रिप्लाई करती हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं रिप्लाई नहीं करती। वहाँ पे जैसे जिसको ज़रूरत पड़ता है, कन्फ्यूज़न रहता है, मैं भी रिप्लाई करती हूँ, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। चलिए यहाँ पे अब मोप अप राउंड को लेके बहुत जो स्टूडेंट्स का कन्फ्यूज़न है, मैं टोटल सारा कन्फ्यूज़न दूर करूँगी। बस कंटिन्यू वीडियो से बने रहिए, एक एक डाउट आप लोगों का क्लियर करूँगी। और मेरी वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। CITS से जुड़ी हर एक अपडेट आप लोगों को मेरे चैनल के द्वारा मिलेगी। चलिए मैं मोप अप राउंड के बारे में अब थोड़ा सा आप लोगों को बता देती हूँ। चलिए वेबसाइट पर चलते हैं हम लोग। आप लोग देख सकते हैं हम लोग निमी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए। यहाँ पे मोप अप राउंड को लेके बहुत सारे लोगों का बहुत सारा कन्फ्यूज़न था, तो मुझे लगा एक एक लोगों का कन्फ्यूज़न में यहाँ पे जितना भी है सेम टू सेम बहुत ज़्यादा लोगों का कन्फ्यूज़न था, तो उन सभी को मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ। देखिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मोप अप राउंड क्या है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, देखिए आप देख सकते हैं मोप अप राउंड क्या है, उनको ये भी नहीं पता है, तो मैं उन लोगों का मोप अप राउंड का कन्फ्यूज़न जो है वो क्लियर कर देती हूँ। देखिए यहाँ पे आप choice filling of mop up round कब से दे रखा है, छः नौ दो हज़ार बाईस से आठ नौ दो हज़ार बाईस तक आप दे सकते हैं, यहाँ तक दे रखा है। आज जो कि छः तारीख है, आज से ये स्टार्ट हो जाना। लेकिन उससे पहले आप देख सकते हैं सिक्स नंबर पर वैकेंसी अराइवल लिखा हुआ पाँच तारीख को, मतलब जितनी भी सीटें खाली हैं वो सभी सीटों की लिस्ट आ जानी थी चाहिए थी पाँच तारीख को, लेकिन क्या हुआ, अभी तक ये लिस्ट नहीं आई है। तो उम्मीद है कि आ जाएगी, या फिर देखिए निम्मी का कुछ नहीं कहा जा सकता है। जैसे इन्होंने सेकंड काउंसलिंग स्टार्ट कर दी, सेकंड काउंसलिंग ख़त्म हो गया, फिर उसके बाद में इन्होंने सीटें जहाँ पे जितनी सीटें खाली थी वो लिस्ट जारी किया। तो यहाँ पे अभी तक तो इन्होंने कुछ नहीं दिया है। और देखिए ये मोपअप राउंड छः तारीख को स्टार्ट है, लेकिन छः तारीख मतलब आज कब से स्टार्ट है, देखिए आप लोग देख सकते हैं mop up registration schedule to start from छः नौ दो हज़ार बाईस, देख सकते हैं आप लोग। और कब से है, साढ़े ग्यारह बजे से, ग्यारह थर्टी दे रखा है, यहाँ पे टाइमिंग भी दे रखा है क्लियर। लेकिन इन्होंने टाइमिंग तो दिया है, लेकिन स्टार्ट करेंगे कि नहीं, क्योंकि निम्मी का काम आप लोगों को पता है। जैसे ही स्टार्ट होगा मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगी। देखिए अब आते हैं हम मोपअप राउंड क्या है, ठीक है। देखिए मोपअप राउंड वो राउंड होता है जिन स्टूडेंट को फर्स्ट काउंसलिंग में और सेकंड काउंसलिंग में, देखिए फर्स्ट काउंसलिंग में और उनको सेकंड काउंसलिंग में, ठीक है, इस जगह नहीं मिली, मतलब कि इंस्टीट्यूट अलॉट नहीं हुआ है, या फिर जिनको अलॉट हो गया था उन्होंने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करवाया, अपना प्रोविजनल एडमिशन नहीं लिया है, उन लोगों को एक और मौका दिया जा रहा है मोपअप राउंड के थ्रू, ठीक है। ध्यान रखिएगा मोपअप राउंड के थ्रू उनको मौका दिया जा रहा है कि आप लोग फिर से अपने इंस्टीट्यूट को जो है चॉइस करिए। फिर से क्या होगा, मेरिट लिस्ट निकलेगी, आपका रिजल्ट निकलेगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कब से है, दस नौ दो हज़ार बाईस से या बारह नौ दो हज़ार बाईस तक। फिर उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ध्यान रखिएगा ये सारा काम जैसे आपका फर्स्ट काउंसलिंग में, सेकंड काउंसलिंग में हुआ था, सेम टू सेम उसी तरीके से सारा काम आपका ऑनलाइन होगा, ठीक है। और मोपअप राउंड कब है वो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, मोपअप राउंड कब है। और देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट का देखिए कंफ्यूजन मैं सारा दूर करूंगी, एक एक कंफ्यूजन दूर करूंगी, बस कंटिन्यू वीडियो में बने रहिए। अब वीडियो अच्छी लगेगी लाइक भी करिएगा। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे मैसेज किया है कि इसमें हम कितने कॉलेज चॉइस कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अभी तक तो होते यही आया है कि इसमें आप सिर्फ एक कॉलेज चॉइस कर सकते हैं, उसमें आपकी मेरिट भी दिखेगी, फिर आप उसके अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि फर्स्ट राउंड में और सेकंड राउंड में हुआ था। लेकिन इस बार क्या शेड्यूल रहेगा मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकती, क्योंकि आपको भी पता है निम्मी पल पल में चीज़ें बदलता है। तो देखिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो चेंज हो रही हैं। इस बार एक ही कॉलेज हम चॉइस कर पाएंगे या पांच कॉलेज चॉइस कर पाएंगे। जैसे ही आपका जो है स्टार्ट होता है रजिस्ट्रेशन, मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगी कि आपको एक कॉलेज चॉइस करना है कि आप लोगों को पांच चॉइस करना है, ठीक है। अभी तक तो यही था कि एक कॉलेज हम लोग चॉइस कर सकते थे, ठीक है। अब देखिए कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं कमेंट करके पूछा क्या प्रोविजनल एडमिशन के बाद मोपअप राउंड में भाग ले सकते हैं? देखिए, इसका आंसर मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बताई हूँ, लेकिन फिर भी एक बार क्लियर कर देती हूँ। जिन स्टूडेंट को सीटें मिल चुकी हैं, कॉलेज अलर्ट हो चुका है और उन्होंने प्रोविजनल एडमिशन ले लिया, वो मोपअप राउंड में भाग नहीं ले सकते हैं। ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जिनको कहीं भी सीट नहीं मिली है, मतलब कहीं भी कॉलेज नहीं मिला है, और कुछ स्टूडेंट जिन्होंने प्रोविजनल एडमिशन ले लिया है, ठीक है, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इंतज़ार करते हैं हम लोग, जैसे ही साइट ओपन होती है आप लोगों का रजिस्ट्रेशन मोपअप राउंड के लिए स्टार्ट हो जाता है। आप कॉलेज चॉइस करेंगे, किस तरीके से करेंगे, क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सभी चीज़ें मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को गाइड करती रहूँगी। बस कंटिन्यू चैनल से बने रहिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं बार-बार कह रही हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। आप लोग बेल बटन को प्रेस करते जैसे ही मेरी वीडियो डलेगी आप लोगों के पास में तुरंत के तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। देखिए, अगर आप लोग बेल बटन प्रेस नहीं करेंगे तो आप लोगों के पास में लेट में वीडियो पहुंचेगी, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को लेट में न्यूज़ मिलेगी, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इन सभी चीज़ों का मैंने, मुझे लगता है कि मैंने मोपअप राउंड से रिलेटेड सारी की सारी जानकारी दे दी। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूज़न रह जाता है आप लोगों का तो कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ लीजिएगा, मैं रिप्लाई करूंगी। आज की वीडियो में इतना ही, जल्दी ही मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगी। Thank you.